आइए अब इस पाठ में जो शब्दार्थ हैं उन्हें देखते हैं। शब्दार्थाः पुरा प्रोक्ताः। पूरा का मतलब होता है पहले, प्रोक्ताः मतलब कही गई। तो पूरा प्रोक्ताः का तात्पर्य हुआ पहले कही गई। यहाँ पूरा जो दिया गया है यह अव्यय पद है, इसके लिए प्राक शब्द का भी प्रयोग किया जा सकता है। महर्षि भी है, महर्षि भी है, महर्षि मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। इसका तात्पर्य होता है महान ऋषियों के द्वारा। महर्षि यह इकारांत शब्द है, पुल्लिंग का शब्द है, तृतीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। निधये, निधि मूल शब्द है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और निधि का तात्पर्य होता है खजाना। तो निधये का तात्पर्य हुआ खजाने के लिए। तो निधि इकारांत शब्द है, पुल्लिंग का शब्द है यह, और चतुर्थी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। सेव्यम, सेव्यम शब्द जो है सेव धातु धन यत प्रत्यय मिलकर बना है सेव्यम। सेव का मतलब होता है सेवा करना, सेव्यम का तात्पर्य होता है सेवा करने योग्य। शोधकाह मूल शब्द है शोधक और ये प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। शोधक मतलब होता है शुद्ध करना या शुद्ध करने वाला, और शोधकाह का मतलब होता है शुद्ध करने वाले। अपहारकाह, इसका तात्पर्य होता है दूर भगाने वाले। हितावहम, इसका तात्पर्य होता है हितकारी। त्वक, त्वक का तात्पर्य होता है त्वचा या छाल। प्रत्यंगैः, प्रतिधन अंग से बनता है प्रत्यंग, इसका तृतीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। इसका तात्पर्य होता है संपूर्ण अंगों से। सद्भिः, सद का तात्पर्य होता है सज्जन, तो सद्भिः यह तृतीय विभक्ति बहुवचन का रूप है और इसका तात्पर्य होता है सज्जनों से। संगिना, संगी मतलब होता है संग या संगति, तो संगिना मतलब संग वाले से। संगिन शब्द है, यहाँ तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है।
गम्यते, गम धातु है और गम धातु जो है इसका रूप परस्मै पद में बनता है, लेकिन हम जब वाच्य की बात करते हैं और कर्तृवाच्य से जब हम कर्मवाच्य में जाते हैं तो जितने परस्मै पदी धातुएं हैं उनका आत्मने पद का जो प्रत्यय है उसका योग होता है और साथ ही साथ मूल धातु के साथ में य का योग हो जाता है। तो यहाँ यह जो रूप दिखाई दे रहा है गम्यते, यह कर्मवाच्य में प्रयुक्त रूप है। तो गम मतलब होता है जाना, गम के साथ में य का योग हुआ और ते एते अंते जो आत्मने पद लट लकार के प्रत्यय हैं उनका योग हुआ। तो इस तरह से रूप बना है गम्यते और इसका तात्पर्य होता है जाता है या समझा जाता है। वैद्यः, वैद्यः अर्थात चिकित्सक, यह प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। नापितः, नापितः का तात्पर्य होता है नाई, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। हंत्रिणाम, हंत्रिणाम हन धन त्रिच धातु के योग से बना है हंत्रि, इसका षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है हंत्रिणाम। इसका तात्पर्य होता है हत्यारों के। हस्तेषु, हस्त का तात्पर्य होता है हाथ और हस्त शब्द में सप्तमी विभक्ति बहुवचन का प्रयोग होने से रूप बनता है हस्तेषु और इसका तात्पर्य होता है हाथों में। शस्त्र हताह, शस्त्रेण हताह इति शस्त्रहताः। शस्त्र धन हन धातु धन अक्त प्रत्यय और बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है शस्त्रों से मारे गए। प्रज्ञाहताः, प्र धन ज्ञा, क्या धातु, धन हन धातु और त प्रत्यय का रूप में बहुवचन का यह रूप है। इस तरह से रूप बनता है प्रज्ञाहताः। इसका तात्पर्य होता है बुद्धि से मारे गए। आ, समास विग्रह करना चाहें तो प्रज्ञया हताः इति प्रज्ञाहताः, तृतीय तत्पुरुष समास का प्रयोग होगा। सुहता, सुहताः, सु उपसर्ग है, हन धातु है, अक्त प्रत्यय और बहुवचन का रूप है।
इसका तात्पर्य होता है भली प्रकार मारे जाते हैं। दिनांते, दिन धन अंते इति दिनांते या दिनस्य अंते इति दिनांते, षष्ठी तत्पुरुष समास। इसका तात्पर्य होता है दिन के अंत में, अर्थात शाम का समय। पयः, पयः का तात्पर्य होता है जल। प्रयोजनम, प्रयोजनम का तात्पर्य होता है आशय या उद्देश्य। पादम, पादम का तात्पर्य होता है चतुर्थ भाग या चतुर्थांश। स्वमेधया, अपनी बुद्धि से। मेधा शब्द है, इसमें स्व का योग हुआ है, तो स्व मतलब होता है अपना, मेधा मतलब बुद्धि, स्वमेधा। स्वमेधा शब्द का तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है स्त्रीलिंग में, तो इसलिए मेधा स्त्रीलिंग शब्द है। तो यहाँ इसका तात्पर्य होता है अपनी बुद्धि से। सब्रह्मचारी भी, अपने सहपाठियों के साथ। सब्रह्मचारिण यह मूल शब्द है, इसमें तृतीय विभक्ति बहुवचन का प्रयोग हुआ है। तात्पर्य होगा अपने सहपाठियों के साथ। राग समम अर्थात राग के समान या लोलुपता के समान या मोह के समान। तो प्यारे बच्चों, इस पाठ में ये जो शब्दार्थ दिए थे ये हमने देखा। और आइए अब इस पाठ से संबंधित कुछ अभ्यास के प्रश्न आपकी पुस्तक में दिए हुए हैं, उन्हें देखते हैं। आइए अभ्यास प्रश्नों को हल करते हैं। पहला अभ्यास है, अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर लिखे। कौन सी भाषा में लिखे, इसके लिए निर्देश नहीं दिया गया है। विभिन्न परीक्षाओं में जब इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं तो वहाँ आजकल भाषा में लिखने का निर्देश दिया जाता है। कभी संस्कृत में उत्तर लिखने के लिए कहा जाता है, कभी हिंदी में उत्तर लिखने के लिए कहा जाता है। तो चूंकि इन प्रश्नों में ऐसा निर्देश नहीं दिया गया है, इसलिए आप या तो संस्कृत में लिख सकते हैं या हिंदी में लिख सकते हैं। हाँ, लेकिन प्रश्न यही हो और वहाँ निर्देश दिया गया हो कि इन प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए, तो वहाँ निर्देश होगा अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। तब आपको उन प्रश्नों का उत्तर जो है संस्कृत में लिखना होगा। और यदि कह दिया गया कि अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि हिंदी भाषया लिखत, नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर हिंदी भाषा में लिखिए, तो आपको वैसा लिखना होगा। तो इसलिए ये जो प्रश्न भी आपके सामने आ रहे हैं, इन सभी प्रश्नों को आ, सभी प्रश्नों का उत्तर आपको हिंदी में भी देना आना चाहिए और संस्कृत में भी देना आना चाहिए। तो सबसे पहले तो यह कि जो प्रश्न का निर्देश है ये हमको भली भांति पढ़ना और समझना होगा। फिर जो प्रश्न दिए गए हैं उनको पढ़ना होगा, प्रश्न में क्या पूछा गया है यह जानना होगा और उसका उत्तर क्या होगा ये हमको समझना है और फिर उत्तर लिखना है। आइए प्रश्नों की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है क, संस्कृतम कीदृशम अस्ति? संस्कृत कैसा है? तो हमने पहले श्लोक में पढ़ा था, संस्कृतम कामधेनुवत सेव्यम अस्ति, अर्थात संस्कृत जो है कामधेनु की तरह सेवा करने योग्य है। तो उत्तर आपको हिंदी में भी आना चाहिए और संस्कृत में भी आना चाहिए। तो प्रश्न पुनः, संस्कृतम कीदृशम अस्ति? तो उत्तर क्या होगा? संस्कृतम कामधेनुवत सेव्यम अस्ति। ये लिख दीजिए, हो गया। आगे बढ़ते हैं। खा, संस्कृत महर्षि भी किम प्रोक्तम? संस्कृत के महर्षियों के द्वारा क्या कहा गया है? यह इसका हिंदी तात्पर्य हुआ। ध्यान दीजिएगा, जब हम प्रश्नों के उत्तर देते हैं तो प्रश्नों की जो भाषा है, इस भाषा का उपयोग करते हुए हम उत्तर लिखने का प्रयास करें तो बेहतर होता है। यहाँ प्रत्येक वाक्यों में आप देखेंगे तो एक न एक प्रश्न सूचक शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे इस वाक्य में संस्कृत महर्षि भी है, किम प्रोक्तम। तो किम यह जो शब्द है ये क्या है? यह प्रश्नवाचक शब्द है। तो इसके स्थान पर उत्तरवाचक शब्दों का योग आपको करना है। इस तरह से उत्तर हो जाएगा आपका। तो आपको लिखना है संस्कृत महर्षि भी है। अब किम के स्थान पर लिखना क्या लिखना है? सर्वा विद्याः पुरा प्रोक्तम। संस्कृत महर्षि भी है सर्वा विद्याः पुरा प्रोक्तम। संस्कृत के महर्षियों के द्वारा सभी विद्याएं पहले ही कह दी गई हैं, या संस्कृत के महर्षियों के द्वारा सभी विद्याएं पहले ही कही जा चुकी हैं। ऐसा कर दीजिए, हो गया। संस्कृत में भी उत्तर लिख लिया आप, हिंदी में भी दे दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग, वृक्षाः केषां शोधकाः।
वृक्ष किसके शोधक हैं? हिंदी उत्तर क्या होगा? केसाम के स्थान पर उत्तरवाचक शब्द का योग करना है। तो वृक्षाः वायुनाम शोधकाः, वृक्ष वायु का शोधन करते हैं, या कहें कि वृक्ष वायु को शुद्ध करते हैं। अगला प्रश्न, के रोगाणाम अपहारकाः, कौन रोगों को दूर करने में सहायक होते हैं? तो के यह प्रश्नवाचक शब्द है, इसके स्थान पर उत्तरवाचक शब्द आपको स्थापित करना है। तो वृक्षाः रोगाणाम अपहारकाः, वृक्ष रोगों को दूर करने में सहायक होते हैं। कैसे दूर सहायक होते हैं? क्योंकि वृक्ष जो हैं वायु को शुद्ध करते हैं, और वायु शुद्ध होता है तो संसार के समस्त प्राणी जो है रोगों से मुक्त होते हैं या वे रोगग्रस्त नहीं होते हैं। इस तरह से वृक्ष रोगों को दूर करने में हमारे सहायक होते हैं। अगला प्रश्न है अंग, वृक्षाः प्राणिनां कथम उपकुर्वन्ति? वृक्ष प्राणियों का किस प्रकार से उपकार करते हैं? उत्तर क्या होगा? वृक्षाः प्राणिनां सद्भिः समम प्रत्यंगैः उपकुर्वन्ति। वृक्ष प्राणियों का सद्भिः समम सज्जनों के समान प्रत्यंगैः अपने विभिन्न अंगों के माध्यम से उपकुर्वन्ति उपकार करते हैं। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से पाठ पर आधारित जो प्रश्न है, इन प्रश्नों के उत्तर आप दे सकते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला अभ्यास है रेखांकित पदानि आधृत्य संधि विच्छेदम कुरुत। अर्थात कुछ वाक्य भी दिए जा रहे हैं, उनमें से कुछ शब्द जो है रेखांकित किए गए हैं। जो रेखांकित पद हैं उन पदों में संधियां हैं, उन संधियों को हमको क्या करना है? अलग करना है, संधि विच्छेद करना है। रेखांकित पदानि आधृत्य संधि विच्छेदम कुरुत। वाक्यों में जो रेखांकित पद हैं इनमें हमें संधि विच्छेद कर लिखना है।
प्रश्न है, क महर्षि भी सर्वा विद्या प्रोक्ता। आप देख रहे हैं महर्षि भी यह जो लिखा हुआ है ये कैसा है, ये रेखांकित है, इसके नीचे रेखा खींची हुई है, अर्थात इस शब्द को ही क महर्षि भी सर्वा विद्याः प्रोक्ताः यह वाक्य है। इसमें आप देख रहे हैं महर्षि भी यह जो पद है ये रेखांकित है, इसके नीचे रेखा खींचा हुआ है, अर्थात यह जो पद है इस पद को हमको क्या करना है, इसका हमें संधि विच्छेद करना है। अन्य पदों का कुछ नहीं करना है, केवल महर्षि भी यह जो पद है इसको हमको संधि विच्छेद करना है। तो आपको तो संधि विच्छेद आता है, क्या होगा संधि विच्छेद? हाँ बिल्कुल सही, महाधन ऋषि भी इति महर्षि भी। संधि कौन सी होगी? बिल्कुल सही, यहां संधि है गुण स्वर संधि, महाधन ऋषि भी है गुण स्वर संधि। बस इतना लिख दीजिए, हो गया। ख तथायुर्बहवश्च विघ्नाः, इस वाक्य में तथायुर्विघ्नाश्च तथायुर्बहवश्च यह जो पद है इसके नीचे रेखा खींचा हुआ है, अर्थात यह रेखांकित है, इसका हमें संधि विच्छेद करना है। तो ध्यान दीजिएगा, संस्कृत में कई शब्द ऐसे होते हैं जिनमें एक संधियां एक संधि होती है, या कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जिनमें एक से अधिक संधियों का योग होता है। जैसे यह शब्द जो आया है तथा तथायुर्बहवश्च, तथा धन आयु धन बहवः धन च, तीन सं, तीन बार यहां संधियां हुई हैं। तथा धन आयु यहां दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है, आयु धन बहवः यहां विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है, बहवः धन च यहां विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से यह जो शब्द है तथायुर्बहवश्च में तीन संधियां हैं, तथा धन आयु दीर्घ स्वर संधि, आयु धन बहवः विसर्ग संधि, बहवः धन च विसर्ग संधि। तो इस तरह से कई शब्द ऐसे होते हैं जिनमें एक से अधिक संधियों का भी प्रयोग मिलता है, वैसा ही यह शब्द है। तो इसका भी आप संधि विच्छेद, सभी जितनी संधियां हैं सभी संधियों को हमको अलग करना होगा। इस तरह प्रश्न यदि परीक्षा में पूछा जाता है तो। ग पयः निशांते पिबेत। इस वाक्य में निशांते इस पद में रेखा खींचा हुआ है, अर्थात यह रेखांकित पद है। इसको हमको क्या करना है? संधि विच्छेद करना है। निशांते, इस पद को हम संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? निशा धन अंते, संधि कौन सी होगी? संधि होगा दीर्घ स्वर संधि। निशाधन अंते इति निशांते दीर्घ स्वर संधि, इतना लिख दीजिए, हो गया। घ, सस्तम ग्रसितुम यच्छक्यम। इस वाक्य में यच्छक्यम यह जो शब्द लिखा हुआ है इसके नीचे रेखा खींचा हुआ है, अर्थात यह रेखांकित पद है। इस पद का हमको क्या करना है? संधि विच्छेद करेंगे। तो इसका जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा रूप? यत धन सक्यम। संधि क्या होगी? संधि का नाम है व्यंजन संधि। त के आगे, त के आगे स आता है तो उसको क्या हो जाता है? वो छ हो जाता है। ये व्यंजन संधि के नियम में आप पढ़ेंगे। तो इस तरह से ये तो जो अभ्यास में संधि विच्छेद करने के लिए कुछ वाक्य दिए हैं उनमें से कुछ पदों को रेखांकित किया गया है, ये केवल नमूना मात्र है। इसी तरह से हम जो पाठ भी पढ़े हैं सुभाषितानि, उस पाठ से संबंधित जो विभिन्न पद हैं जिनमें संधियां हैं, उनमें से भी विभिन्न परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जा सकता है कि हाँ ये संधि पद है, इसमें से आपको संधि अलग करना है और साथ ही साथ संधि का नाम भी बताना है, ऐसा कहा जा सकता है। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है एसु शब्देषु को भिन्नः। एसु इनमें से, शब्देषु शब्दों में से, को कौन, भिन्नः भिन्न है। एसु शब्देषु इन शब्दों में से कौन सा शब्द जो है भिन्न है। देखिए यहाँ कहीं प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगा है, लेकिन जैसे हम क देखते हैं, क संस्कृते गम्यते क्रियते दृश्यते, ये चार शब्द यहाँ दिए हुए हैं। इन चारों शब्दों में कहीं पर प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगा है। करना क्या है? करना यह है कि इन चारों शब्दों में कुछ समानता है और साथ ही साथ उस समानता में से किसी शब्द में असमानता भी वो भिन्नता है। किस आधार पर भिन्नता है ये आपको चयन करना है, अर्थात किसी न किसी आधार पर कोई शब्द भिन्न होगा। तो जिस आधार पर दूसरे शब्द समान है और उस आधार पर वह शब्द भिन्न है, उस शब्द को आपको क्या करना है? चयन करके लिखना है।
तो शब्द यहाँ जो दिए हुए हैं देखते हैं, संस्कृते, गम्यते, क्रियते और दृश्यते। तो यहाँ जितने शब्द दिए हुए हैं सभी जो हैं धातु के रूप हैं। चाहे हम गम्यते की बात करें, गम्यते मतलब जाता है, क्रियते मतलब किया जाता है, और दृश्यते मतलब दिखाई देता है, और संस्कृते मतलब संस्कृत में। तो देखिए ये जितने रूप दिए हैं, गम्यते, क्रियते और दृश्यते, ये सभी क्या है? ये सभी क्रिया के रूप हैं। लेकिन संस्कृत जो कह रही है क्या है? ये शब्द का रूप है। तो एक तीन जो है धातु के रूप है और एक क्या है? शब्द का रूप है। तो धातु का रूप नहीं है। हाँ, केवल कृते होता तब वो आ, क्री धातु है, उसमें अक्त प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और सम उपसर्ग का योग हुआ है। ऐसा किसी अन्य जो शब्द दिए हैं उनमें ऐसा कहीं पर उपसर्ग का योग नहीं है और कोई भी कृदंत का रूप नहीं है। सभी जो हैं धातु के रूप हैं, चाहे गम्यते की बात करें, क्रियते की बात करें या दृश्यते की बात करें। संस्कृति जो है इसमें सम उपसर्ग भी लगा है और धातु में अक्त प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और ये सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। बाकी सभी में क्या हुआ है? बाकी सभी जो है लट लकार प्रथम पुरुष के रूप दिए हुए हैं। तो इस तरह से संस्कृत शब्द जो है अनेक स्तर पर इन शब्दों से भिन्न है। तो इसलिए एषु शब्देषु को भिन्नः, एषु शब्देषु संस्कृते गम्यते क्रियते दृश्यते, एषु शब्देषु संस्कृते इति भिन्नः, अर्थात संस्कृत यह शब्द जो है इनमें से भिन्न है। इसका चयन करके आपको लिखना है। हो गया। आगे देखते हैं। ख, क्रीडति, धावति, पीबति, ददति। अब यहां हम देखते हैं सभी में ती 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 का योग हुआ है और सभी जो है धातु के ही रूप हैं। अब भिन्नता कहाँ है और कैसे है, तब देखते हैं। क्रीडति खेलता है, अर्थ देखते हैं। क्रीडति मतलब खेलता है, धावति मतलब दौड़ता है, पीबति मतलब पीता है और ददति मतलब देते हैं। अभी जो तीन धातुएं हैं, क्रीडति, धावति और पिबति का अर्थ जो है एक वचन में है और ददति का अर्थ जो है वो बहुवचन में है। क्रीडति खेलता है, धावति दौड़ता है, पिबति पीता है और ददति ये क्या हो गया? देते हैं। तो ददति जो है ये दा धातु है, इसका रूप बनता है ददाति दत्तः ददति, ददासी दत्तः ददत, ददति शब्द जो है यह दा धातु से बना हुआ है, इसका रूप बनता है द, प्रथम लट लकार प्रथम पुरुष में ददाति दत्तः ददति, ददासि दत्थः दत्थ, ददामि दद्वः दद्मः। तो ददति यह ददति यह रूप जो है यह एक वचन का नहीं है, यह रूप जो है बहुवचन का है। इसलिए क्रीडति धावति पिबति से यह भिन्न है। तो क्रीडति धावति पिबति ददति एषु शब्देषु ददति इति शब्दम या पदम भिन्नः। तो ददति क्या है यहाँ? अलग है, तो इसको आपको चयन करके लिखना है। हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग, पठंती चलंती धावंती हसंती, ये पद हैं। अब इन पदों में से भिन्न कौन है, कौन सा पद है, यह हमको जानना है। तो इसके लिए हम क्या करना होगा, सबसे पहले इनके अर्थ को हम देखते हैं। पठंती जात पढ़ते हैं, चलंती चलते हैं, और धावंती दौड़ती हुई, हसंती हंसते हैं। तो अर्थ के आधार पर देखें तब भी हमको भिन्नता दिख रही है। क्या कि पठंती पढ़ते हैं, चलते हैं, हंसते हैं, और एक धावंती दौड़ती हुई, ये अलग दिख रहा है। एक दूसरा, सभी में हम देखते हैं तो धातु तो हैं, जैसे पठंती में पठ धातु है, चलंती में चल धातु है, धावंती में धाव धातु है और हसंती में हस धातु है। तो पठंती जो है ये लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है, पठति पठता पठंती इसका रूप बनता है। चलंती ये भी लट लकार का रूप है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, चलती चलता चलंती इसका रूप बनता है। धावंती ये कैसे बनता है? धाव धातु तो है किंतु इसमें कृदंत प्रत्यय का योग हुआ है। कृदंत प्रत्यय है सत्री, धाव धन सत्री प्रत्यय का योग हुआ। तो इस तरह से इसका जो रूप बनता है, सत्री प्रत्यय का जब योग किसी धातु के साथ होता है तो आप जानते हैं इसका रूप जो है तीनों लिंगों में रूप बनता है। धावत नपुंसक लिंग में बनेगा, पुल्लिंग में धावन बनेगा और स्त्रीलिंग में इसका रूप बनता है धावंती। तो यहां पर जो रूप आया है वो कौन सा है? ये स्त्रीलिंग का रूप है। धाव धातु सत्री प्रत्यय स्त्रीलिंग का रूप है।
और इसका तात्पर्य होता है दौड़ती हुई। सत्री और सानज प्रत्यय ऐसे प्रत्यय हैं ये जिन्हें वर्तमान कालिक प्रत्यय कहा जाता है। हुआ या हुए, हुई अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। हसंती, हस धातु है, लट लकार, प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है। हसति हसतः हसंती, इस तरह से इसका रूप बनता है। तो हम देखते हैं पठंती पढ़ते हैं, चलंती चलते हैं, हसंती हंसते हैं और धावंती दौड़ती हुई। तो इस तरह से यह जो है अर्थ के आधार पर भी अलग है। और यदि हम शब्द निर्माण की दृष्टि से देखें तो उस दृष्टि से भी भिन्नता है। क्यों? क्योंकि पठंती चलंती और हसंती ये जो है धातु के रूप हैं और धावंती जो है यह शब्द रूप है। क्योंकि धातु में जब कृदंत प्रत्यय का योग होता है तब वह धातु का रूप नहीं होकर के वह शब्द रूप बन जाता है। और इसके रूप जो होते हैं वो विभिन्न विभक्तियों में इसके रूप चलते हैं। जैसे धावंती यह जो शब्द बना इसके शब्द रूप चलेंगे, किस तरह से चलेंगे? जैसे इसमें आप ईकारांत देख रहे हैं तो जैसे नदी ईकारांत है, नदी का रूप जो होता है उस तरह से धावंती का भी रूप होगा। जैसे नदी का रूप होता है नदी नद्यौ नद्यः, इसी तरह से धावंती यह पद है, इसका रूप बनेगा धावंती धावंत्यौ धावंत्यः। इस तरह से प्रथम विभक्ति में इसका रूप बनेगा। तो धावंती यह प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप है। तो यह जो है चूंकि शब्द रूप है इसलिए यह अलग हुआ, शेष जो है धातु रूप हैं इसलिए वो एक जैसे हैं। तो पठंती चलंती धावंती हसंती एसु शब्देषु धावंती भिन्न, अर्थात इनमें से धावंती जो है भिन्न पद है, इसको आपको अलग करना है। तो ये हो गया उत्तर इसका। आगे बढ़ते हैं। घ, वर्धमान, वर्तमान, सेवमान, शक्तिमान, ये चार शब्द हैं। अब इन चारों शब्दों में से भिन्न कौन है ये चयन करना है। ये थोड़ा कठिन काम है क्योंकि सब में हम देखते हैं सब में मान का योग है, वर्धमान, वर्तमान, सेवमान और शक्तिमान। अलग क्या है और कैसे है? तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले हमको शब्दों का निर्माण कैसे हुआ ये जानना होगा। जैसे वर्धमान कहते हैं तो वृद्ध धातु है और इसमें सानच प्रत्यय का योग हुआ है, तो इस तरह से इसका रूप बनता है वर्धमान, बढ़ता हुआ।
वर्तमान वृत्त धातु, वृत्त मतलब होता है होना, वृत्त धातु में सानच प्रत्यय का योग हुआ, इस तरह से रूप बना है वर्तमान, अर्थात होता हुआ, चलता हुआ। जैसे हम वर्तमान काल की बात करते हैं ना भाई, जो समय हो रहा है, चल रहा है, उसको हम वर्तमान काल कहते हैं। तो वर्तमान का मतलब क्या होता है? होता हुआ या चलता हुआ। सेवमान, सेव धातु है और इसमें सानच प्रत्यय का योग हुआ है। सेव मतलब होता है सेवा करना, तो सेवमान मतलब सेवा करता हुआ। शक्तिमान, शक्ति शब्द है और इसमें मतुप प्रत्यय का योग है। जैसे हम श्री के साथ में मतुप प्रत्यय का योग करते हैं तो श्रीमान बनता है। इसी तरह से शक्ति शब्द में मतुप प्रत्यय का योग हुआ है, तब रूप बना है क्या? शक्तिमान। तो यहाँ अब स्पष्ट हो गया। देखते हैं, वृद्ध धातु में सानच प्रत्यय का योग हुआ तो वर्धमान बना, वृत्त धातु में सानच प्रत्यय का योग हुआ तो वर्तमान बना, सेव धातु में सानच प्रत्यय का योग हुआ तो सेवमान बना। इन तीनों में धातुओं में प्रत्यय का, कृदंत प्रत्यय का योग हुआ। और शक्तिमान, शक्ति शब्द में मतुप प्रत्यय का योग हुआ। आप सभी जानते हैं प्रत्यय जो है, एक होता है कृदंत प्रत्यय और दूसरा होता है तद्धित प्रत्यय। कृदंत प्रत्यय उन प्रत्ययों को कहा जाता है जिनका योग सीधे धातु के साथ होता है, और तद्धित प्रत्यय उन प्रत्ययों को कहा जाता है जिनका योग शब्दों के साथ होता है। तो सत्री प्रत्यय, सानच प्रत्यय, तुमुन प्रत्यय, अनु, अनिय प्रत्यय, त प्रत्यय, त्वत प्रत्यय, ये प्रत्यय जो हैं ये सभी कृदंत प्रत्यय कहलाते हैं। और मतु प्रत्यय, तल प्रत्यय, अण प्रत्यय, ये सभी जो हैं ये तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। तो यहाँ शक्तिमान शब्द में जो शक्ति शब्द में जो प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है, ये कौन सा प्रत्यय है? यह प्रत्यय है तद्धित प्रत्यय। तो इस तरह से प्रत्यय के आधार पर वह अलग हुआ। क्यों अलग हुआ? क्योंकि अन्य जो शब्द हैं उनमें सानच प्रत्यय का योग हुआ और शक्तिमान में मतु प्रत्यय का योग हुआ, इसलिए यह अन्य पदों से भिन्न है। तो इस तरह से हम भिन्न पद की पहचान कर सकते हैं। तो संस्कृत के विभिन्न नियम हैं, उनको आप सभी जानते हैं, भली भांति जानते हैं, और उसके आधार पर हम इन पदों को पहचान सकते हैं और भिन्न पद को अलग कर सकते हैं।